नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका स्वागत करता हूं। अरविंद केजरीवाल जब से शराब घोटाले में फंसे हैं, जब से ईडी के चार्जशीट में इनका नाम आया है, तब से सवाल केजरीवाल के ऊपर उठने लगे हैं और सवाल कोई और नहीं उठा रहा है, दिल्ली की जनता केजरीवाल पे सवाल खड़े कर रही है कि हमने आपके ऊपर इतना भरोसा करके आपको मुख्यमंत्री बनाया और आप अंदर ही अंदर इतने बड़े-बड़े घोटाले कर रहे थे, कभी शिक्षा घोटाला तो कभी शराब घोटाला, और ना जाने कितने सारे ऐसे घोटाले आपने किए जिससे दिल्ली के जनता को दुख पहुंचा है। तो अब दिल्ली की जनता और विपक्ष साफ तौर पर अब यह मांग कर रही है कि अरविंद केजरीवाल से कि जल्द से जल्द आप रिजाइन दें, आप मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दें। आप आम आदमी पार्टी चला रहे हैं, आप आम आदमी ही हैं और आप कुछ दिन मुख्यमंत्री बनने के बाद खुद को मुख्यमंत्री समझने लगे थे, लेकिन आपने कभी आम आदमी के दर्द को समझा ही नहीं। तो यह तमाम बयान जो आने लगे हैं अरविंद केजरीवाल को लेकर के, तब से आम आदमी पार्टी सरकार में एक तरह का हड़कंप मच गया है। लोग अब अपनी पार्टी को बचाने के लिए रैलियां कर रहे हैं, लोगों से जाकर के मुलाकात कर रहे हैं, लोगों के तकलीफे को समझने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब तो दिल्ली की जनता को सब समझ में आ गया है कि इतने दिन तक मूर्ख बनाया, फ्री की रेवड़ी बांटी, अब दिल्ली की जनता मूर्ख नहीं बनेगी, केजरीवाल के झांसे में नहीं आएंगे लोग। तो अब क्या करेंगे केजरीवाल जी? सिसोदिया को हाईकोर्ट के सामने क्यों गिड़गिड़ाना पड़ रहा है, ये आपको आगे बताएंगे। मगर केजरीवाल जी रैली कर रहे हैं और तंज का दौर शुरू हो गया है, राजनीति माहौल गर्म हो गया है। अभी आपको बताएं, बड़ा मामला यह है कि जालंधर लोकसभा उपचुनाव को लेकर के आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। जालंधर में राजनीतिक बयानबाजियों से चुनावी माहौल पूरी तरीके से गर्मा गया है। आज सत्ताधारी आम आदमी पार्टी के संयोजक एवं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के जालंधर आगमन से पूर्व पंजाब प्रदेश कांग्रेस के प्रधान ने तंज कसते हुए एक ट्वीट किया है। पंजाब कांग्रेस के प्रधान अमरिंदर सिंह राजा वरिंग ने ट्वीट में आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल का एक वीडियो, जिसमें सूबे के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी साथ में हैं, जारी कर पूछा है कि अब जालंधर में लोगों के साथ नया झूठ क्या बोलेंगे। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि जालंधर के लोग जानना चाहते हैं कि आपके वादे के अनुसार देश की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी और अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर है।
केजरीवाल और सीएम भगवंत मान इसका जवाब दें। राजा वरिंग ने जालंधर के ग्रामीण क्षेत्रों शाहकोट, नकोदर वगैरह में विभिन्न जनसभाओं में अपने संबोधन के दौरान कहा कि अरविंद केजरीवाल ने जालंधर के करतारपुर में ही महिलाओं को एक एक हजार रुपए देने के गारंटी फॉर्म भरवाए थे, लेकिन सत्ता में आने के बाद एक साल गुजर जाने के बाद भी महिलाओं के खातों में एक एक हजार रुपया नहीं आया है। वरिंग ने कहा कि आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने महिलाओं को गारंटी दी थी कि सत्ता में आते ही महिलाओं को पैसे देंगे। उस हिसाब से देखा जाए तो एक साल में महिलाओं का बारह हजार रुपया बन गया है। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी के नेता झूठ बोलने में एक्सपर्ट हैं। महिलाएं आज खुद को ठगा हुआ महसूस कर रही हैं। केजरीवाल के झूठ तो पूरे देश में चर्चा का विषय है। यह कोई पहला ऐसा मामला नहीं है जिसमें केजरीवाल ने झूठ बोल करके राज्य में अपनी जगह बनाई हो। ऐसे बहुत सारे मामले हैं जहां झूठ के लॉलीपॉप दिखा करके, फ्री की रेवड़ी बांट करके केजरीवाल जी सत्ता में आने की कोशिश करते हैं, लेकिन वह झूठ पर्दाफाश हो जाता है। एक मामला और है कि अरविंद केजरीवाल हमेशा दूसरे राज्य के दौरे पर रहते हैं, अपने दूसरे राज्य में सरकार बनाने की कोशिश में रहते हैं, कभी पंजाब कभी गुवाहाटी। तो वो दिल्ली के जनता की सेवा कब करते हैं? सवाल ये विपक्ष उठा रही है केजरीवाल को लेकर के। मनीष सिसोदिया, बड़ा मामला एक निकल करके सामने आ गया है कि manish sisodia high court के सामने गिड़गिड़ा रहे हैं, अपनी जमानत को लेकर के कोशिश कर रहे हैं कि जमानत मुझे किसी तरह से मिल जाए, लेकिन सीबीआई इसका बार-बार विरोध कर रही है। सीबीआई ने साफ तौर पर यह कहा कि मनीष सिसोदिया उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं, इनका वर्चस्व है, अगर इनको जमानत देते हैं तो यह सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं, सबूतों को नष्ट कर सकते हैं, गवाहों को भटका सकते हैं। तो उस आधार पर महोदय मनीष सिसोदिया को जमानत ना दिया जाए। मनीष सिसोदिया के वकील ने विरोध किया इसका कि जमानत दे दीजिए महोदय जी, जब भी बुलाया जाएगा हम सहमति देंगे, हम सहायता करेंगे, जब बुलाएंगे हम उपस्थित रहेंगे। तो इतनी कोशिश करने के बाद भी हाईकोर्ट ने लताड़ लगाई। हाईकोर्ट ने पूरी तरीके से सिसोदिया को फटकारा और उनके ऊपर जो आरोप लगे हुए हैं वो आरोप भी साबित होती हुई जा रही है, क्योंकि सबूत सीबीआई ने सारे पेश कर दिए हैं हाईकोर्ट के सामने। अब सीबीआई ने हाईकोर्ट के सामने यह कहा है कि अभी शराब घोटाले मामले में महत्वपूर्ण नीतियों पर जांच चल रही है और हम अंतिम छोर पे हैं। अभी अगर मनीष सिसोदिया को जमानत देते हैं तो जितने भी सबूत इकट्ठा किए हैं हमने, वह सब सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं।
और सीबीआई ने यह भी कहा कि अभी अमनदीप सिंह ढल को भी जो गिरफ्तार किया गया है, उनकी गिरफ्तारी के बाद बहुत सारे ऐसे तार जुड़े हुए हैं जिस आधार पर बड़े-बड़े जो इसमें गैंगस्टर हैं, जो व्यापारी का चोला पहने हुए हैं और बड़े-बड़े मंत्री हैं जो देश हित की बात करते हैं, वह सब भी इस पूरे शराब घोटाले के मास्टरमाइंड हैं। तो महोदय, तमाम चीजों को समझें और मनीष सिसोदिया को जमानत ना दें। सीबीआई ने आगे यह भी कहा कि साउथ ग्रुप का एंगल शराब घोटाले का सबसे महत्वपूर्ण एंगल है और कैसे साउथ ग्रुप लॉबी इस शराब घोटाले में जुड़ करके करोड़ों करोड़ रुपए का घोटाला किया। तो इन तमाम चीजों से जो सीबीआई ने खुलासा किया है हाईकोर्ट के सामने, मनीष सिसोदिया इस खुलासे के बाद बौखलाए हुए हैं, तिलमिलाए हुए हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत उम्मीदों से, कोशिशों से गिड़गिड़ाना शुरू किया था हाईकोर्ट के सामने, लेकिन हाईकोर्ट ने पूरी तरीके से मनीष सिसोदिया को फटकार लगा दिया और कहा कि कानून का समय बर्बाद ना करें। और कहीं ना कहीं मनीष सिसोदिया की जिस तरीके से बार-बार उनकी सोशल मीडिया पर फोटो वायरल होती है, उसमें वह मुस्कुराते नजर आते हैं, बहुत खुश मिजाज नजर आते हैं, लगता है जैसे उनको कोई किसी तरह का चिंता ही नहीं है। तो उनकी मुस्कुराहट से यह पता चलता है कि उनको थोड़ा सा भी शर्म नहीं है, उनको थोड़ी भी डर नहीं है कि मैं शराब घोटाले में जेल में हूं। उनको ऐसा लगता है कि मैं बच करके निकल जाऊंगा, जमानत मिल जाएगी, क्योंकि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जो हैं, इसलिए शायद मनीष सिसोदिया जी को डर नहीं लगता है।